हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, हम अपने यूट्यूब चैनल पे जो है ITI, diploma, BTech, AMI के जो स्टूडेंट्स हैं उनको गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की और कैंपस प्लेसमेंट की जो है प्रिपरेशंस करवा रहे हैं। तो आज का जो हमारा लेक्चर नंबर 7 है ये iti के स्टूडेंट्स के लिए भी है और डिप्लोमा और बीटेक के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी इन iti की वीडियोस को देख करके अपनी बेसिक जो नॉलेज है उसको अच्छा कर सकते हैं, उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो iti में जो बच्चे fitter, machinist, turner, welder, carpenter, draftsman से हैं और वो पास आउट हो गए हैं, तो वो बच्चे जो हैं जिस किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो टेक्निकल जो उनके क्वेश्चंस हैं आज मैं लेक्चर नंबर 7 में वो आपके सामने रखूँगा। इससे पहले के जो 6 लेक्चर्स हमारे हैं टेक्निकल के, उनके जो लिंक हैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और जो नॉन टेक्निकल वाले जो लेक्चर्स हैं वो भी आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे, जिसमें कि time and work, time speed and distance, आपका नॉन वर्बल सीरीज़, आपका clock reasoning method, water image, mirror image और आपका जो है और भी बहुत सारे जो टॉपिक्स हैं वो आपको मिल जाएंगे नॉन टेक्निकल के। इसके साथ साथ जो है जो बच्चे डिप्लोमा, बीटेक, एएमआई के हैं वो iti की जो क्वेश्चंस हैं, टेक्निकल क्वेश्चंस जो हैं जिनको मैं करवा रहा हूं आजकल, तो उनको वो भी देख लें, क्योंकि जो इंटरव्यू होता है उसमें मैक्सिमम बेसिक से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए हम आज का जो लेक्चर है, इस लेक्चर में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो हम आपके सामने रखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आपके सामने है, which terms are needed to calculate tool life index. जो टूल की जो लाइफ इंडेक्स है उसको कैलकुलेट करने के लिए इनमें से किस टर्म का यूज़ किया जाता है। तो पहला जो ऑप्शन है वो है आपका कटिंग स्पीड एंड फीड का, या फिर depth of cut and RPM का, या फिर cutting speed time and index का, या फिर cutting speed and RPM of the job का। अगर हमें किसी भी टूल की लाइफ इंडेक्स को निकालना है तो उसमें से जो है किस किस टर्म की ज़रूरत पड़ती है उसको निकालने के लिए, तो वो हमको ऑप्शंस में दिया हुआ है। तो हमें इनमें से किन टर्म्स की ज़रूरत पड़ेगी टूल की लाइफ इंडेक्स को कैलकुलेट करने के लिए। तो इसमें जो राइट ऑप्शन है वो है आपका cutting speed time and index. तो ये इसका राइट आंसर होगा। हमें अगर किसी भी टूल की लाइफ इंडेक्स को कैलकुलेट करना है तो हमें एक तो कटिंग स्पीड का टाइम पता होना चाहिए, दूसरा उसका इंडेक्स पता होना चाहिए। तो इन दोनों टर्म को यूज़ करके हम टूल की लाइफ इंडेक्स को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो राइट आंसर इज सी। ठीक है, चलिए अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। Question number two, which type of thread is used in screw jack spindle. आप लोगों ने स्क्रू जैक तो देखा होगा, जैसे कि यहाँ पर टायर वगैरह पंचर हो जाता है गाड़ी का तो उसमें भी हम यूज़ करते हैं गाड़ी उसको लिफ्ट करने के लिए विद लाइट एफर्ट लगा करके, और हैवी लोड को हम लिफ्ट कर लेते हैं। तो उसका जो स्पिंडल होता है, स्पिंडल की बात हो रही है, स्पिंडल की बात हो रही है, उसका स्पिंडल जो होता है उसमें किस टाइप के थ्रेड कटे होते हैं? उसमें बी एस डब्ल्यू थ्रेड होंगे या फिर आपका बी एस एफ थ्रेड उसमें कटे हुए होते हैं, स्क्वायर थ्रेड होते हैं या फिर वॉर्म थ्रेड होते हैं। तो हमारा जो स्क्रू जैक का जो स्पिंडल है उसमें क्योंकि हैवी लोड को लिफ्ट करने में या लोड को उठाने के साथ साथ उस पर जो फोर्स अप्लाई करते हैं उसको उठाने के लिए जो थ्रेड उसमें कटे हुए होते हैं जो कि किसी भी हैवी वेट को इजीली लिफ्ट करने में हेल्प करते हैं, तो उसमें जो हमारे थ्रेड होते हैं वो हमारे स्क्वायर थ्रेड होते हैं। कौन से थ्रेड होते हैं? स्क्वायर थ्रेड। तो हमारा जो स्पिंडल है उसमें भी जो है कौन से होते हैं? स्क्वायर थ्रेड होते हैं, क्योंकि फोर्स जो है वो एफर्ट में कन्वर्ट होती है, तो इसीलिए आपका जो है जो स्पिंडल में भी जो थ्रेड होते हैं वो हमारे स्क्वायर थ्रेड होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका सी। ठीक है, चलिए अब लेते हैं question number third, which angle is ground on Acme thread tooling. जो एक्मे थ्रेड होता है, आप या तो जो है जिस भी किसी टूल में अगर एक्मे थ्रेडिंग हुई हुई है तो वो जो एक्मे थ्रेडिंग है उसमें एंगल कितना होता है, जो एक्मे थ्रेड का एंगल जो कितना होता है, ये मोटी मोटी बात पूछी गई है इसमें। तो यहाँ जो ऑप्शन दिया है आपका 29 डिग्री होता है, 45 डिग्री होता है, 55 डिग्री होता है या फिर 60 डिग्री होता है। हमारे जो एक्मे थ्रेड्स होते हैं उनमें जो एंगल होता है थ्रेड का वो होता है आपका 29 डिग्री। कितना होता है? 29 डिग्री होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका ए। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। Which mandrel is manufactured in order to reduce the number of mandrels. तो कह रहा है कि इनमें से उस मैंड्रिल का नाम बताइए या इनमें से वो कौन सा मैंड्रिल है जिसको मैन्युफैक्चर किया जाता है इस ऑर्डर में कि नंबर ऑफ मैंड्रिल जो है वो यूज़ ना करने पड़े, मतलब एक ही मैंड्रिल में जो है मैक्सिमम सारे काम उसमें हो जाएं।
तो वो जो मैंड्रिल है उसका नाम बताना है। तो सबसे पहला जो ऑप्शन दिया है इसमें वो दिया है इसने आपका थ्रेडेड मैंड्रिल, सेकंड आपका दिया है स्टेप्ड मैंड्रिल, थर्ड आपका दिया है सॉलिड मैंड्रिल और जो फोर्थ ऑप्शन होगा गैंग मैंड्रिल। आपका वो मैंड्रिल जो कि नंबर ऑफ मैंड्रिल की जगह अकेला जो उसमें नंबर ऑफ स्टेप मैंड्रिल्स लगे रहते हैं, जो कि बार बार जो एक्सचेंज बदल करने की जो प्रक्रिया या रिप्लेसमेंट करने की जो प्रक्रिया या फिर चेंज करने की जो प्रक्रिया है, उससे बचने के लिए वो जो मैंड्रिल है जिसमें कि एक से ज़्यादा मैंड्रिल लगे होते हैं, जो जिससे कि नंबर ऑफ मैंड्रिल की जो लगाने की बार बार की जो प्रक्रिया है उससे हम बच जाते हैं, तो उसमें जो मैंड्रिल यूज़ किया जाता है वो होता है हमारा स्टेप्ड मैंड्रिल। कौन सा होता है? स्टेप्ड मैंड्रिल। तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका बी। क्लियर। चलिए अब चलते हैं question number fifth. Question number fifth में बोला है what is the name of chuck that hard and sleeve having slide cut partially. तो कह रहा है कि उस चक का नाम बताना है जो कि आपका हार्ड एंड स्टील की उससे स्लीव रखता है और उसमें जो आपका स्लाइड कट है उसके अंदर, पार्शली जो है स्लाइड्स कट है उसके अंदर, तो उस चक का नाम बता रहा है जो कि हार्ड एंड स्टील का बना हुआ है, जिसमें कि स्लीव और साथ में जो है उसमें स्लॉट कटे हुए हैं पार्शली, ठीक है ना। तो उस चक का नाम हमें बताना कि उस चक का नाम क्या है। तो ये चार चक्के हमें नाम दिए गए, इनमें से कोई एक वो चक है। पहला आपका कॉम्बिनेशन चक, दूसरा आपका कॉलेट चक, तीसरा आपका मैग्नेटिक चक, चौथा आपका हाइड्रोलिक चक। तो वो जो चक है जिसमें कि जो कि हार्ड एंड स्टील की जिसमें स्लीव लगी हुई है और साथ में उसके अंदर स्लाइड्स कट है पार्शली, तो उस चक का नाम है आपका कॉलेट चक। क्या नाम है उस चक का? कलेक्ट चक, ठीक है ना। तो वो आपका कलेक्ट चक कहलाता है, जो इसका जो राइट आंसर है वो बी है। तो जो कलेक्ट चक होता है हमारा, उसमें वो एक तो हार्ड एंड स्टील की उसमें स्लीव्स लगी हुई हैं और उसके अंदर पार्शली जो है स्लाइड्स कटे हुए हैं, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है वो होता है कॉलेट चक कहलाता है, ठीक है ना, collet chuck. Right answer is B. चलिए अब चलते हैं अगला question, question number six. Question number six में पूछा है which is use to support hollow end jobs. इनमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि होलो जॉब्स को सपोर्ट करने के काम में लाया जाता है। पहला दिया इसने बॉल सेंटर, दूसरा दिया है पाइप सेंटर, तीसरा दिया है फीमेल सेंटर, चौथा दिया आपका टिप्ड सेंटर। किसी भी होलो जॉब को सपोर्ट करने के लिए जो सेंटर इन चारों में से इस्तेमाल किया जाता है उस सेंटर का नाम है आपका पाइप सेंटर।
Right answer is B. Pipe centre जो है किसी भी होलो जॉब को ऑपरेशन के दौरान जो है सपोर्ट करने का काम करता है। ठीक है, चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। Which metal contains iron as a major content. ये हमें चार मेटल दिए हुए हैं, कह रहा है कि इनमें से जो है कौन सा, अ, मेटल ऐसा है जिसमें मैक्सिमम उसके अंदर आयरन की मात्रा जो है ज़्यादा है। तो पहला इसमें दिया आपका brass metal, bronze metal, zinc metal, ferrous metal. Ferrous metal जो है मैक्सिमम वो आयरन के कंटेंट ज़्यादा जो होते हैं वो फेरस मेटल के अंदर होते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका डी होगा। ठीक है, तो मेजर कंटेंट जो आयरन का मिलेगा वो हमें फेरस मेटल के अंदर मिलता है। ठीक है, चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 8 में कहता है which mechanical property of a metal offers resistance to elastic deformation in a cutting tool. हमें वो मैकेनिकल प्रॉपर्टी बतानी है जो कि मेटल की जो रेजिस्ट-, रेजिस्टेंस है मेटल का वो इलास्टिक डिफॉर्मेशन तक लेके जाता हो कटिंग टूल के अंदर। तो उस प्रॉपर्टी का नाम बताना, वो प्रॉपर्टी कौन सी है जो कि ऑफर करती है रेजिस्टेंस को कब तक, इलास्टिक डिफॉर्मेशन तक कटिंग टूल के अंदर। तो वो जो प्रॉपर्टी क्या वो डक्टिलिटी है, क्या वो आपका जो है मेलेबिलिटी है, क्या वो आपका जो है हार्डनेस है, या फिर आपका टफनेस है। तो इलास्टिक डिफॉर्मेशन तक जो प्रॉपर्टी जाती है कटिंग टूल के अंदर वो किससे कारण जाती है, वो जो प्रॉपर्टी है उसका नाम है हार्डनेस। हार्डनेस वो प्रॉपर्टी है जो वो रेसिस्टिविटी रखती है अपने अंदर कि जब कटिंग टूल ऑपरेशन करता है तो उसमें वो उसको इलास्टिक डिफॉर्मेशन तक ही लेके जाती है। तो इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं हार्डनेस। तो राइट आंसर इज सी। चलिए अब लेते हैं question number 9। Which alloy is using a is using for make precise instrument. इनमें से कौन सा ऐसा एलॉय है जिसका यूज़ जो है जो प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको बनाने के लिए किया जाता है। तो पहला दिया इसने सिलिकॉन स्टील, दूसरा दिया आपका मैग्नीज स्टील, तीसरा दिया इसने इनर स्टील, चौथा दिया इसने वेनेडियम। तो वो एलॉय जो कि प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट बनाने के लिए यूज़ किया जाता है उसका नाम है आपका इनर स्टील। इनर स्टील जो है वो स्टील है जो कि हम प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो राइट आंसर इज सी।
Question number ten, what is the name of fixed और सपोर्टिंग पॉइंट ऑफ लीवर। कह रहा है कि उस लीवर का नाम बताना है जो कि आपका fixed supporting point of lever है, उसका नाम बताना है, वो कौन सा होगा इनमें से। क्या वो मैकेनिकल एडवांटेज होगा, फलक्रम होगा, एफर्ट होगा, लोड होगा। आपने देखा होगा कि स्क्रू जैक में जहाँ पर हम उसमें लीवर को हम घुमाते हैं और जब हमारा स्क्रू जो स्क्रू जैक जो है आपका वो हैवी वेट के जो है लाइट एफर्ट के साथ जो है लिफ्ट करता है, मतलब फोर्स जो है एफर्ट में कन्वर्ट होती है और हम जो फोर्स लगाते हैं वो हमको इतनी फोर्स नहीं लगानी पड़ती और गाड़ी जो है इतना हैवी वेट होता है उसका और वो लिफ्ट कर जाती है। तो वहाँ पर जो यूज़ हम करते हैं लीवर और उसके बीच में जो हमारा कनेक्शन है स्क्रू जैक के बीच में, वो एज ए फलक्रम की तरह काम करता है, तो इसलिए उसका जो नाम है वो कहलाता है आपका फलक्रम। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका बी। ठीक है, मतलब फलक्रम वो पॉइंट है जो कि फिक्स और सपोर्ट करता है पॉइंट ऑफ लीवर को, और जो कि इसका सीधा सा एग्जांपल एक आपका है स्क्रू जैक के अंदर जो हम लीवर लगाते हैं किसी भी हैवी वेट को लिफ्ट करने के लिए कम फोर्स के साथ में, तो वहाँ पर लीवर जब स्क्रू जैक के उस पॉइंट को कनेक्ट करता है जहाँ से फोर्स जो है एफर्ट में कन्वर्ट होती है, लाइट एफर्ट में, और हैवी वेट को लिफ्ट करने में हेल्प करती है, तो वो हमारा तब क्या बन जाता है, पर फलक्रम बन जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा आपका बी। ओके स्टूडेंट्स, तो आज जो है मैंने आपके सामने टेन Important Questions रखे जो कि iti के जो बच्चे हैं, डिप्लोमा के जो बच्चे हैं, बीटेक एएमआई के जो बच्चे हैं, उनके लिए भी ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो बेसिक क्वेश्चंस हैं, Important Questions हैं, सभी को उन क्वेश्चंस के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। तो आई होप सो इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ Important Questions मैंने आपके सामने रखे तो आपको उन क्वेश्चंस से आपकी जो नॉलेज है वो काफ़ी इम्प्रूव हुई होगी और आई होप सो आपके क्वेश्चन अच्छे से याद भी हो गए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और Important Questions के साथ में। Okay, thank you, bye bye.